जय हिंद दोस्तों। देखिए अभी जो gds का वैकेंसी आया है भारतीय डाक विभाग में, तो इसके बारे में हम वीडियो पहले ही बना चुके हैं। तो आप लोग कहोगे कि कितना बार इसके बारे में वीडियो बना रहा है, तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को हम बताएंगे कि gds का फाइनल मेरिट लिस्ट कैसे बनेगा और कब आएगा रिजल्ट। इसका फाइनल जो लिस्ट आएगा 10th का परसेंटेज के हिसाब से इस पे सिलेक्शन होगा, किसी भी प्रकार का कोई परीक्षा नहीं होगा। तो मेरिट कैसे बनेगा और कब मेरिट आएगा, कब तक इसका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, आपको A to Z जानकारी देंगे। तो आप लोग चैनल को यार सब्सक्राइब नहीं करते हो, सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आगे भी जो भी वैकेंसी निकलेगा सारा अपडेट आप लोगों तक हम जरूर पहुंचाएंगे और एकदम सिंपल सरल भाषा में बोर्ड में लिख करके सारा चीज हम समझाते हैं। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले बात करें वैकेंसी की, तो देखिए इस पोस्ट का नाम क्या है, gds। gds का मतलब होता है ग्रामीण डाक सेवक। और यह वैकेंसी कौन से डिपार्टमेंट से आया है, भारतीय डाक विभाग, इंडिया पोस्ट की तरफ से आया है। और gds में टोटल कितना पोस्ट है, पदों का संख्या दोस्तों 38,926 पद है, ठीक है। अभी तक बहुत सारे विद्यार्थियों ने फॉर्म फिलअप कर दिया होगा। कौन कौन फॉर्म फिलअप कर चुके हो और कहां से आपने फॉर्म फिलअप किया है, किस स्टेट से, कमेंट में एक बार लिख दीजिएगा, ठीक है। देखिए तो 38,926 पद के लिए वैकेंसी निकला है। शैक्षणिक योग्यता इस पे सिर्फ 10वीं पास मांगा गया है। 10वीं पास प्लस आपको साइकिल चलाना आना चाहिए, प्लस आपको लोकल लैंग्वेज आना चाहिए। जहां से भी आप अप्लाई कर रहे हो वहां का लोकल लैंग्वेज, क्षेत्रीय भाषा आपको आनी चाहिए। समझ में आ गया। और 10वीं में कितनों परसेंटेज है, आपने एक बार में, दो बार में, तीन बार में पास किया है, आप कंपार्टमेंटल से पास किए हैं या फिर रेगुलर से पास किए हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। सेंट्रल बोर्ड है या फिर स्टेट बोर्ड है, कोई दिक्कत नहीं है। आप कहीं से भी हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो। समझ में आ गया। इसके बाद बात करें उम्र सीमा, तो देखिए इस पे उम्र मांगे गया दोस्तों 18 से 40 साल। 18 से 40 साल यदि आपका एज है तब आप इस फॉर्म को भर पाइएगा। और हाँ, यदि आप ओबीसी हैं तो आपको उम्र में 3 साल का छूट दिया गया है, और यदि आप SC ST हैं तो आपको उम्र में 5 साल का छूट इस पे एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। समझ में आ गया। चलिए इसके बाद बात करें चयन प्रक्रिया। चयन प्रक्रिया इस पे क्या होगा, ओनली 10th का परसेंटेज देखेगा। आप किसी भी कैटेगरी से हैं, कैटेगरी वाइज मेरिट लिस्ट बनेगा और जिसका ज्यादा होगा 10th का परसेंटेज उसी का सिलेक्शन हो जाएगा, जो कि मुझे सबसे गलत नियम लगता है। इंडिया पोस्ट को इसके लिए एग्जाम लेना चाहिए, क्योंकि यदि किसी का 10th में अच्छा खासा परसेंटेज आ भी गया है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो बहुत होनहार विद्यार्थी है। यदि मान लेते हैं पूरा बुक वगैरह हम अच्छे से एक ही बुक को बार बार पढ़ के एग्जाम दे देंगे तो 10th में तो परसेंटेज आ ही जाएगा। लेकिन कोई विद्यार्थी ग्रेजुएशन कर करके बैंकिंग, रेलवे, SSC वगैरह की तैयारी करते मारा मारा फिर रहा है और कोई 10th का सिर्फ परसेंटेज ज्यादा है तो उसको जॉब मिल जा रहा है। तो इसके लिए एग्जाम लेना चाहिए। बट क्या करोगे, इंडिया पोस्ट ने अभी तक इसके लिए कोई भी प्रोसेस नहीं अपनाया है सिवाय 10th का परसेंटेज का। तो 10th का परसेंटेज यदि आपका अच्छा खासा है तो आप भर दीजिएगा। और बहुत सारे विद्यार्थी पूछ रहे थे कि कितना होना चाहिए कि हम भर दें, तो देखिए इस बार सीट जो है थोड़ा सा ज्यादा है, 38,926 पद के लिए वैकेंसी निकला है। तो यदि आपका मोर देन 75% है ना, या फिर 70% प्लस है, तो आप एक बार ट्राई करके जरूर देखिए, क्योंकि इस पे कुछ भी पढ़ना लिखना है नहीं, ना आपको सिलेबस देखना है ना कुछ देखना है, सिर्फ फॉर्म भर के छोड़ दो, होगा तो होगा, नहीं होगा तो नहीं होगा। SC ST और फीमेल कैंडिडेट को तो पैसा भी नहीं लग रहा है, फ्री में सिर्फ मोबाइल उठाओ, रजिस्ट्रेशन कर दो, डॉक्यूमेंट अपलोड कर दो, हो गया, फोटो सिग्नेचर डालो, हो गया, सिर्फ अप्लाई करके छोड़ देना। ना ट्रेन में धक्का खाना है, ना एग्जाम देने जाना है, ना कुछ पढ़ना है, ना बुक खरीदना, सिर्फ अप्लाई करके छोड़ दीजिए, होगा। यदि आपका अच्छा परसेंटेज है तो हो सकता है डायरेक्ट आपका हो जाएगा, तो बहुत अच्छी बात है। और जनरल ओबीसी को 100 रुपया लग रहा है, तो एक बार भर के आप ट्राई जरूर कीजिए, क्योंकि इस बार पोस्ट ज्यादा है। इसके बाद बात करें फी की, तो देखिए फीस पे 100 रुपया रखा गया है जनरल और ओबीसी वालों का, बाकी एससी एसटी और फीमेल कैंडिडेट को किसी भी प्रकार का कोई पैसा इस पे नहीं देना है। समझ में आ गया। चलिए इसके बाद बात करें वेतन की, तो देखिए सबसे पहले बात करें कब से कब तक ऑनलाइन होगा, तो 2 मई से इसका ऑनलाइन चालू है, 2/5/2022 से चालू है और ये चलेगा 5/6/2022, यानी 5 जून तक इसका ऑनलाइन चलेगा। सारा चीज हम व्हाइट बोर्ड पे पहले लिखे रहते हैं और फिर समझाते हैं, लेकिन अभी देख सकते हो हमारे यहाँ इतना ज्यादा गर्मी है कि क्या बताएं, पूरा पसीना पसीना हो रहा है, इसलिए अभी डायरेक्ट हम वीडियो बना रहे हैं, ठीक है। तो देखिए 2 मई से ऑनलाइन शुरू है, 5 जून तक ऑनलाइन चलेगा। कौन कौन भर दिए हो बताना मुझे कमेंट सेक्शन में कि सर हम यहां से बिलोंग करते हैं और फॉर्म भर दिए। और एसएससी का भी फॉर्म निकला है, एसएससी फेज 10, तो इसके बारे में हम वीडियो बना चुके हैं, नहीं देखे हो तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, जाकर के देख लेना। वहां भी बहुत अच्छा खासा वैकेंसी निकला, वहां पर एग्जाम होगा। तो 10th level, graduation level और इंटर लेवल, तीनों लेवल के लिए अलग अलग पोस्ट है। तो उसका पोस्ट कोड के बारे में आप लोग बहुत ज्यादा पूछ रहे थे ना, तो उसका भी वीडियो हम बना दिए हैं, पोस्ट कोड कैसे चुनोगे, तो देख लेना चैनल में, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम दे दिए। समझ में आ गया। चलिए अब बात करें वेतन की, तो वेतन इस पे कितना दिया जाएगा, तो इस पे बीपीएम ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए 12,000 वेतन है, 12,000, और डाक सेवक के लिए 10,000 वेतन है। 10,000 और 12,000 दो प्रकार का वेतन है आपका, जिसमें भी सिलेक्शन होता है बीपीएम में या फिर डाक सेवक में, तो आपको 10,000 और 12,000 सैलरी दिया जाएगा। और ये परमानेंट सैलरी नहीं है, ये सैलरी जो धीरे धीरे इंक्रीज होगा, ऐसा नहीं कि आपको लाइफ टाइम 10,000 और 12,000 में काम करना होगा, वो ऐसा नहीं है। समझ में आ गया। वेतन आपका बढ़ जाएगा आगे जाके, ठीक है। ये इनिशियल पेमेंट है, स्टार्टिंग पेमेंट 12,000 और 10,000, ये स्टार्टिंग पेमेंट है। समझ में आ गया। इसके बाद बात करें फाइनल मेरिट लिस्ट कब आएगा। सबसे पहले ध्यान दीजिए कि कब आएगा, तो फॉर्म किस दिन लास्ट हो रहा है, 5 जून को अप्लाई करने का लास्ट डेट है। तो 5 जून के बाद आप 90 दिन जोड़ दो, 90 डेज में ये सारा चीज क्लियर कर देगा। लगभग 3 से 4 महीना, 3 महीना प्लस टाइम, कुछ 3.5 महीना, 3.5 महीना के आसपास इस पे लगभग टाइम लगता है। और इन्होंने अपने नोटिफिकेशन में क्लियर बता दिया है कि सारा प्रोसेस जो है 15 नवंबर तक क्लियर हो जाएगा। 15 नवंबर 2022 तक मेरिट लिस्ट निकाल देगा और फिर आपको ज्वाइन भी करा देगा। मेरिट लिस्ट 15 नवंबर के पहले ही आपका आ जाएगा, यानी इसका मतलब लास्ट डेट सारा कुछ करने का, मतलब मेरिट लिस्ट निकाल करके किसका सिलेक्शन हुआ किसका नहीं हुआ, कैटेगरी वाइज कट ऑफ वगैरह सब चीज निकाल करके 15 नवंबर के पहले सारा चीज क्लियर कर देगा। 15 नवंबर को ये अपना लास्ट डेट बता रहे हैं कि इतना दिन से पहले हम क्लियर कर देंगे सारा चीज। तो 15 नवंबर के पहले आपका कभी भी आपका क्लियर हो सकता है। और लगभग टाइम आपका फॉर्म अप्लाई करने से 90 दिन के बाद आपका जो है मेरिट लिस्ट बन के आ जाता है। समझ में आ गया? चलिए अब बात करते हैं कि मेरिट लिस्ट कैसे बनेगा। ध्यान दीजिए, तो फाइनल जो मेरिट लिस्ट बनेगा दोस्तों, देखिए यदि मान लेते हैं आपका 76% मार्क्स है, ठीक है, और आपने इस पोस्ट ऑफिस से अप्लाई कर दिया और यहां पर दुर्भाग्यवश यदि कोई अप्लाई नहीं किया तो आपका 76% में ही हो जाएगा। आपका 60% भी यदि था और वहां से आपने अप्लाई कर दिया और वहां से यदि कोई भी अप्लाई ना किया हो तो आपका 60% में ही हो जाएगा। यानी आपको पूरे देश भर के पूरे स्टेट का कट ऑफ से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जो भी प्रेफरेंस दिया होगा, मान लेते हैं वहां का प्रेफरेंस कोई नहीं दिया तो आपका उतने में सिलेक्शन हो जाएगा। इसलिए यदि आपके 75% प्लस मार्क्स है तो आप अप्लाई जरूर कर दीजिए। SC ST का थोड़ा सा कम कट ऑफ जाता है, ज्यादा अंतर नहीं रहता। और जनरल OBC का कट ऑफ तो आप जान ही रहे हो। और बहुत सारे विद्यार्थी बोल रहे थे कि हम आउट ऑफ स्टेट जाकर के भरेंगे, तो ज्यादा कोई फायदा है नहीं, क्योंकि हर राज्य में 10th के विद्यार्थियों का परसेंटेज एकदम आसमान में है। तो कहीं भी ऐसा मत सोचना कि वहां का विद्यार्थी का परसेंटेज 60% 50% में रिजल्ट आता होगा, वैसा नहीं है। हर जगह 90% 95% रिजल्ट होता है। तो आप एक बार अप्लाई करके देखिए, हर विद्यार्थी अपना आजमा रहा है इस पे, तो आप भी एक बार आजमा के देखिए, देखिए क्या होता है। इस पे ना आपको बुक खरीदना है, ना सिलेबस देखना है, ना एग्जाम देने जाना है, ना कुछ तैयारी करना, सिर्फ भर करके वेट करना, वेट एंड वॉच। भर दो और दूसरे एग्जाम की तैयारी करो, ठीक है। हम तो यही कहेंगे इसको भर दो और दूसरे एग्जाम की प्रिपरेशन में लग जाइए और इसको सिर्फ इंतजार करो, देखो कि कब आता है मेरिट लिस्ट, ठीक है। और आप यह वीडियो कहां से देख रहे हो कमेंट में जरूर बताइएगा, और मेरे चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आगे भी आपको हम हेल्प करते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।